अगर जारकन के सरजमी पर अगर रेडिसन बुलु में भी अगर जस्न मनाया जाएगा तो रात में उनको नीन नहीं आएगा पाटियां का जो परिनाम रोजान आ रहा है वो आपने कहा कि वो आगे चल रहा है वो पिछे चल रहा है लेकिन अपने यह नहीं कहा कि गठ बंधन जितने भी पाटियां चुनौव-बडर रही है वो किसी न किसी रूप में एक सब्दा गया है भारत के अंदर में गठ बंधन यानि इसको हम कहते हैं ठग बंधन अगर एक बिरोजगार छात्र बीना पैसा का अगर चुनोती देरा लाग से भोड़ पार कर रहे हैं तो समझे जीत के बराबर हम लोग का है तेरा राउंड के नतीजे आ चुके हैं जे फिल्कुल हाँ बीजेपी 300 के अंदर और इंडिया गठ बंधन 200 के पार है क्या कहेंगे अब देखिए सबसे पहली बात की चात्र नेता देंदर नात मातो है एक गाउं से एक सहर आयते पढ़ने के लिए और अगर एक बिरोजगार छात्र बीना पैसा का अगर चुनोती देरा लाग से भोड़ पार कर रहे हैं तो समझे जीत के बराबर हम लोग का है जीती है आज तक से यह रिकोर्ट तोड़ रहा कितने बड़े बड़े पाटियों को यह टकर देना उन्हें सब पचासी से यह लड़ रही है बीचेपी और यह चात्र नेता देंदर मातों अभी जो वर्तवान में जो चुनावद वजर 24 में रहा यह कहने कहीं जीत क्या एक केम का हजारी बाग कोडर्मा गिरेडी और राची में जो परदर्शन है उसको आप लोग किस मजरी से देखते हैं देखिए आप वहां क्या हो रहा है नहीं हो रहा है हम लोग फिलाल 15 इस बजार में हैं और यहां के जो वोट के गिंती चोंगा के माधियम से जो सून रहे है उसके माध्यं से अम लोग रिप्लाइ दे रहे हैं अब वहां किस हिसाब चेह नहीं है हम लोग इसक्रीन में देख रहे हैं अब क्या नहीं है सत्यता तो उनहीं लोग जान सकते हैं आप लोग एक बहुमा से संतुस्च मतलबार अरवारति जोगे चंडरबार्ती छात्र ने पर टीजो पराइब करें हं परूंगी है जरकन का निर्मान हुआ 24 वर्सों तक जितने भी बिधायक और मंत्री आये उसे बहरे और गूंगे है और बहरे और गूंगे आने के कारण है जो यहां के आस्थानिय और न्योजान निती नहीं बना इसलिए कि इस भी से प्याना चाह रहे हम आपके भी से प्यार है यहां जंता के लिए अस्थानिय निति और शुआ नहीं बना लेकिन अपने परिवार के लिए निस wonderश बना कि पत्ति अगर88 अमर गया तो पत्नी गशार बन जाएगा लेकिन हमोगहां का जो चाहतर उनक्धा और पलाइन निती और रोजगार निती बनना चाहिए हम इस मांग पहले ब्याड़े थे और आज ब्याड़े हुए और पता देना चाहरे हैं कि जो चुनाओं के परिदाम आ रहे हैं जो राची लोकसभा के 15 केक परिदाम को डर्मा के प्रांगन में जो टीवी स्क्रीन के माध्यम से राधनबाद संसभी चेतर में जो आ रहे हैं तमाम जारकंड के तमाम कंस्टिचेंसी लोग सबासे जो परिणाम आ रहे हैं हम इसका स्वागत करते हैं लेकिन आपको बता देना चाहते हैं कि एक हलिकॉप्टर वाल और एक हवाई चपल वाला जो 24 वर्सों के अंदर में जारकंड के सरजमिस है जो सोये हुए लोगों को जो जारकंड के माई और माटी को जगाने का काम लगातार तीन वर्सों तक किया है और हम लोग ने ये बेड़ा उठाया है कि परिणाम शाहे पच्छ में हो जाहे जो भ और ठहला है वह आपने कहा कि वो आगे चल रहा है वो पिछ चल रहा है लेकिन अपने यह नहीं कि गठ बंधन जेतने भी पाट्ग्यां चुनाव लड़ रही है यहीं वो किसी ना किसी रूप में एक सबद आ गे भारत के अंदर में गठ बंधन यानि इसको हम कहते है ठग और हमारे डागर जायरम में ना किसी ठग बंदन में, ना किसी गडवन ने maimd किसे पाइसा ना किसे रुपया आपने सोसल मेडिया के माद्दम से देखा होगा लोग 10 रुपया भीस रुपया 50 रुपिया 500 रुपिया देख करके पूरे लोग सबाचिनल लड़ाने का काम किया और भारत के तिहास में पहली बारे सा भारत के किसी राज़ ने अगर संदेश दिया तो जारकंड ने देने का काम किया और आज मैं बता देना चाहता हूँ आपके चैनल के माद्यम से परिनाम जो आ रहे हैं हिर्दाई से हम उसका स्वागत करते हैं जनता का जनदेश का सम्मान करते हैं लेकिन आज के बाद अगर जारकंड के सरजमी पे अगर रेडिसन बुलू में भी अगर जस्न मनाया जाएगा तो रात में उनको नीन नहीं आएगा और नीन नहीं आने कारें टाइगर जेरें महतो है जो जारकंड के टाइगर है जिसके दाः पूरे दिल्ली के राज़धानी तक जा रहा है और हम बता देना चाहते है ये मेरा जो था सुरुवात था एक टर्रिंग पॉइंट था जो हमने अपना मिसन में काम्याब हो गया सम्मान बचाने का जो हमारा मिसन था हमने काम्याब हो गया और आने वाले दिनों में हम बिधान सभा का चुनाओ हम पुरे मजबूते और मुश्तेदी के साथ लड़ने का काम करेंगे और पूरे जार खंड ही नहीं, पूरे भारत का अगर कोई हीरो है लोगसभा के बेवस्था में और चुनावी परकिरिया में तो पूरे भारत के अंदर में, अभी मैस मद्दान के अंदर में था तो बिहार का एक, पुरो बिधायक, यू कहें के वर्तमान बिधायक और किसन गंज में वर्तमान लोगसभा के परत्यासी, अक्तरूल इमाम जो M.A.E.M. का पिधायक है उन्होंने भी कहा भिहार की सरजमी से कि जारकंड में अगर कोई सेर है तो टाइगर जैराम महतो है टाइगर जैराम महतो है बहुत बढ़ी है बहुत बढ़ी है महंगाई जो है तरस कर दिया है बेरोजगार तरस कर दिया है और जगह जगह पे महिला को भी तरस कर दिया है चुला के लिए गैस मिलता था सब्सक्राइब लोग अजहारखन को लोग बहुत सीधा होते हैं और दयालू होते हैं इसलिए मोदी के एक बार हम लोग दिये भोट और दस साल उसको बैठाएं मालिक मालिक बनाएं लेकिन मालिक के लाइक नहीं रहा इसलिए हम लोग पूरा बंठन के आके हम लोग यहां से सब्सक्राइब नहीं होना है और देखें यहां पर मोधी के सिवा कौन परधान मंत्री है बुली जब पूरा सीट पर ख़ड़ा कॉम्रेस नहीं किया है तो उसर प्रधान मंत्री बन जाए नहीं है है यह हो रही है कि जो सीटे पर 2019 में जो एंडिय के पास था पच्चास से जादा सीटे वह एंडिय का सीट कहीं ना कहीं इंडिया कट बन्दन की छोली में चला गया तो ऐसे में अब भीजेवी को नुकसान हुआ कोई नुक्सान विजेपी का नहीं है लोक्तंत्र है अभी अर्जुन मुंडा हार गये खुटी से हैं अभी जोवा मांजित गई है तो सवाल उठता है कि लोक्तंत्र में यह संविधान बना है यही मैं कह रही हूँ जितनी मजबूती थे पक्ष है उतनी मजबूती थे विपक्ष को भी होना चाहिए हार पर भी बोलना बहुत ज़रूरी है अभी उडिशा में विदान सभा का भी बीजेपी जी पुरा सी तेहतर सीट आ गया और वो लोग सभा में पुरा सी अच्छा अंकल आप बिल्कुल मैं यह जानने की कोशिश करूँगी कि जो देश में जो लोग सभा के चुनाव हुए और लगभग 50 सीटे ऐसी है बीजेप बंधन के पास चली गए क्यों गया क्या कैसे देख रहे हैं अगर जार्खन की भी बात करें तो जार्खन में विक्ती बावसा ऐसा है पार्टी का कुछ निर्ने गलत होने से जहां वो उमिदवार को हमको नहीं देना है परफॉर्मेंस उसका खराब अगर है तो फिर हम उसक अइसा नहीं होना चाहिए बदला होना चाहिए प्रत्यासी के हार का ठीकरा मोदी पर नहीं पूठाब नहीं है वह ऐसा बात नहीं है पुछ का निडेट पर निर्भर करता है यहीं बात जीत हार तो लगा हुआ लेकिन जन्मानस का भीव क्या है देश के परती राष्ट के परती उस साब जलक रहा है मोदी के परती मोदाद खतम होगी है दिल बुल है आरत में आना चाहिए तो मोदी ही आना चाहिए और कोई नहीं आएगा